Hello my dear students, my name is Sunil Shinde, welcome to Shinde's chemistry techniques. देखिए अभी आज के वीडियो में हम Physical Properties के बारे में डिस्कशन करेंगे। अभी आज का पूरा वीडियो ज़्यादा ज़्यादा थियोरेटिकल ही है, समझ लीजिए। ओके, देखते हैं अभी यहाँ पर फिजिकल प्रॉपर्टी में फर्स्ट ले लिया मैंने इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस कैसा होगा amines में, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी amines में। देखिए अब जो एन एच बॉन्ड होता है amines में वो कैसा होगा, यहाँ पर पोलर होगा, चाहे वो प्राइमरी हो, सेकेंडरी हो या फिर टर्शरी हो। तो उसका रीजन होगा due to electronegativities of nitrogen and hydrogen are different होता है, क्योंकि नाइट्रोजन का होता है कितना 3 इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और हाइड्रोजन कितना होता है 2.1, इसलिए उसमें इलेक्ट्रॉनिक डिफरेंस कारण वो हो जाएगा पोलर, नाइट्रोजन कार्बन। टर्शरी में हाइड्रोजन नहीं होगा उसके अंदर, है ना, टर्शरी में प्राइमरी में होगा, सेकेंडरी में 2 हाइड्रोजन है, प्राइमरी में 2, सेकेंडरी में 1, टर्शरी में एक भी नहीं होता है। तो देखो NH bond in amines is polar because the electronegativities of nitrogen and hydrogen are different. ये आपको याद रखना है कि दोनों में इलेक्ट्रॉनिक डिफरेंस है, क्योंकि नाइट्रोजन कितनी है 3 यूनिट है और हाइड्रोजन कितनी है 2.1 है, बराबर है कि नहीं। मतलब डिफरेंस कितना आ रहा है यहाँ पर अभी, अ, 10 में से 1 गया 9 और यहाँ पर से 2 मतलब 0, 0.9 का डिफरेंस आ रहा है, है ना, तो उसलिए पोलार है। अब देखिए due to the polar nature of NH bond primary and secondary amines have intermolecular hydrogen bonding. ध्यान देना जरा, यहाँ पे क्या हो रहा है कि due to the polar nature of NH bond in primary and secondary amines, तो उसमें कौन सा रहेगा, इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, सिर्फ प्राइमरी सेकेंडरी, टर्शरी में नहीं होगा क्योंकि हाइड्रोजन नहीं है वहां पर। The intermolecular, uh, molecular hydrogen bonding is greater extent in primary amines than secondary amines, क्योंकि प्राइमरी amines में दो हाइड्रोजन है, because primary amines have two hydrogen atoms bonded to nitrogen for hydrogen bonding, and the tertiary amines do not have intermolecular hydrogen bonding as there is no hydrogen on nitrogen atom of tertiary amines, क्योंकि टर्शियरी amines में हाइड्रोजन नहीं है। अगर आप लिख के देखते हैं टर्शियरी, अगर देखो लिख के क्या होता है आर थ्री एन, इसके बाद तो हाइड्रोजन एब्सेंट है। प्राइमरी में देखेंगे तो आर एन एच टू दो हाइड्रोजन है। सेकेंडरी की बात करते हैं अगर हम लोग, सेकेंडरी की अगर बात करते हैं तो आर टू एन एच, इसके एक हाइड्रोजन है, लेकिन टर्शियरी से एक भी हाइड्रोजन नहीं है, तो इसमें इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं होगा इसमें। लेकिन but due to polar carbon and nitrogen bonds tertiary amines are polar molecule and have intermolecular कौन सा होता है, डायपोल डायपोल अट्रैक्टिव फोर्सेस होता है। टर्शियरी में क्या होता है, intermolecular forces, dipole dipole attractive forces. Primary में आपका रहेगा इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, सेकेंडरी में रहेगा इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, लेकिन टर्शियरी में हाइड्रोजन एब्सेंट है, इसलिए इसमें कौन सा बॉन्ड होगा वहां पर, डायपोल डायपोल अट्रैक्टिव फोर्सेस।
<coughs> तो अब इसमें सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कौन सा किसमें बॉन्ड होगा, सबसे ज़्यादा होगा आपका ये प्राइमरी होगा आर एन एच टू, इसमें सबसे स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड होगा, मतलब इंटरमोलिकुलर। फिर उसके बाद फिर आएगा सेकेंडरी में आर टू एन एच, उसके बाद फिर आएगा टर्शरी में आर थ्री एन। ये ऑर्डर हो गया आपका, दैट इज ये ऑर्डर आपको याद रखना पड़ेगा। ओके, ये ऐसा आप याद रख लीजिए इंटरमोलिकुलर फोर्सेस का ऑर्डर बन जाएगा। तो देखो अब बढ़िया हो गया है, पूरा लिख कर आ गया, सारे पॉइंट्स एक्सप्लेन हो गए। तो ये आपका फर्स्ट हो गया इंटरमोलिकुलर फोर्सेस। अब हम सेकंड पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट का देखेंगे, तो देख लीजिए इसको। ओके, अब देखते हैं नेक्स्ट है boiling point. The order of boiling points of isomeric amines is primary, secondary, tertiary amines. इसका मतलब होता है कि जो बॉइलिंग पॉइंट है, जैसे जैसे आप ब्रांचिंग करते जाएंगे बॉइलिंग पॉइंट कम कम होते जाएगा। देखो यहाँ पे ऑर्डर क्या दिया हुआ है, प्राइमरी अमाइन, फिर सेकेंडरी अमाइन, फिर टर्शरी। प्राइमरी में कोई ब्रांचिंग हुआ, मान लो कोई आपने एग्जाम्पल लिया नॉर्मल ब्यूटाइल अमाइन, फिर लिया आपने आइसोब्यूटाइल अमाइन, फिर आपने लिया टर्शरी ब्यूटाइल अमाइन, ठीक है, ऐसा ले लिया हमने। तो ब्रांचिंग जैसे जैसे बढ़ाते जाएंगे आप तो बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, कम कम होता जाएगा, क्योंकि उसमें वेंडर वॉल फोर्स कम हो जाएगा और सरफेस एरिया डिक्रीज हो जाएगा। ये सभी मॉलिक्यूलर सेम रहता है, याद रखना आपका। जैसे जैसे आप ब्रांचिंग करते जाएंगे बॉइलिंग पॉइंट कम कम होते जाएगा, मतलब सरफेस एरिया कम, इसका मतलब वेंडर वॉल फोर्स कम, उसके लिए ऑर्डर याद रखना है। तो इसमें क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांस रहते हैं। इसमें एग्जाम्पल देखिए क्वेश्चन देते हुए एमसीक्यूज में, जैसे अभी आपको मैं बताया कि मैंने बोला कि एन पेंटाइल अमाइन, फिर बोला यहाँ पर आइसोपेंटाइल अमाइन, फिर बोला मैंने यहाँ पर टर्शरी पेंटाइल अमाइन। तो इस टाइप से आपको एग्जाम्पल आ जाएगा वहाँ पर। तो अभी सबसे ज़्यादा होगा नॉर्मल पेंटाइल अमाइन का, उसके बाद सबसे कम हो जाएगा आपका टर्शरी पेंटाइल का। इस टाइप से आपको करना है, ठीक है। चलिए अब आते हैं next physical state. Physical state देखेंगे जो लोअर एलिफेटिक amines है, मतलब मिथाइल अमाइन इथाइल अमाइन लेते हैं इसके अंदर, तो lower aliphatic amines are gases with fishy odour, fish like smell रहेगा, मतलब इसमें मिथाइल अमाइन इथाइल अमाइन लेंगे हम। मिडल मतलब तीन कार्बन से छः तक जाएगा, थ्री टू सिक्स आता है मिडल में। और यहाँ की मैं एलिफ लोअर की अगर मैं बात करता हूँ लोअर की, तो इसमें आपका आएगा कार्बन वन और टू, कार्बन वन से लेके कार्बन टू ही लेना चाहिए बस इसके अंदर। और अगर मैं मिडल की बात करता हूँ, मिडल मेंबर्स की अगर मैं बात करता हूँ, तो इसमें कार्बन थ्री टू कार्बन सिक्स ही लेना चाहिए, ठीक है। ये मतलब एमसीक्यूज के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। मिडल मेंबर्स आर लिक्विड्स, और हायर में मतलब अभी आपका यहाँ पे कार्बन सेवन ऑन ऑनवर्ड्स आगे आ जाएंगे सारे इसके बाद। तो higher members are solids under ordinary temperature and pressure, means room temperature की बात कर रहा है वो। ओके, क्लियर हो गया। फिर देखो aniline and other aryl amines, aniline लिया आपने या फिर अदर अराइल amines लिया, are usually colourless liquid but get coloured as they are easily oxidised by air.
जनरली कैसे होते हैं वो कलरलेस रहते हैं, लेकिन जैसे उसको एयर और सनलाइट में एक्सपोज किया कि कलर हो जाते हैं वो, ये आपको ध्यान रखना है। ये हो गया आपका फिजिकल स्टेट के दो पॉइंट हो गए, एलिफेटिक और एरोमेटिक। अब बात करते हैं सॉल्युबिलिटी की। तो देखो due to their ability to form hydrogen bond with water molecule, तो lower aliphatic amines are soluble in water. जो लोअर रहेंगे वो वाटर वो सॉल्युबल रहेंगे, ठीक है ना। तो अगर, अ, वो ज़्यादातर प्राइमरी और सेकेंड, प्राइमरी की बात करता हूँ तो कैसा था, मोर देन थ्री की बात कर रहे हैं, लोअर में वन से टू ही आएगा, लेकिन उसके आगे थ्री टू, मतलब ऐसा डायरेक्ट बोलते तो सिक्स तक की बात कर रहे हैं, अप टू सिक्स कार्बन आइटम तक, फिर वो चाहे वो प्राइमरी हो या सेकेंडरी हो। तो due to their ability to form hydrogen bonding, ठीक है, hydrogen bond with water molecule, lower aliphatic amines are soluble in water, ठीक है। Ability of amines decreases with, मतलब कि सॉल्युबिलिटी ऑफ अमाइंस जो होता है decreases with increase in molecule, जैसे जैसे मास आप बढ़ाते जाएंगे आगे आगे जाएंगे तो सॉल्युबिलिटी कम कम होती जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि उसका हाइड्रोफोबिक पार्ट इंक्रीज हो रहा है, अल्काइल पार्ट इंक्रीज हो रहा है। यहाँ लिखा है देखो, the solubility of amines decreases with increase in molar mass of amines due to increase in size of hydrophobic alkyl group. Alkyl group तो हाइड्रोफोबिक मतलब वो मतलब क्या होता है, वो वाटर से दूर जाता है, वो हाइड्रोफोबिक रहता है, वाटर रेपेलेंट बोलते हैं इसको। और aromatic amines are higher and higher aliphatic amines are insoluble in water. Aromatic की बात कर रहे हैं या फिर हायर एलिफेटिक अमाइंस की बात कर रहे हैं तो इनसॉल्युबल इन वाटर याद रखना। लोअर में अगर हम बात करते हैं तो प्राइमरी सेकेंडरी की बात करते हैं, अप टू सिक्स तक ही चलता है वो, ठीक है, तो वो वाटर में सॉल्युबल रहता है, उसके बाद सॉल्युबिलिटी कम डिक्रीज होती जाती है। टर्शियरी तो बिल्कुल ही सॉल्युबल नहीं होगा वाटर में, क्योंकि उसके पास हाइड्रोजन एटम एब्सेंट होता है, ऐसा है, बराबर है कि नहीं? आ जाएगा आपको ये। और अभी चलिए इतना नोट कर लीजिए आप पहले। ओके, अब देखते हैं को order of boiling point of alkanes, amines, alcohol and carboxylic acid. अगर आप देखते हैं यहाँ पर कार्बोक्सिलिक एसिड में जो OH बॉन्ड होता है वो बहुत ही ज़्यादा पोलर होता है due to negative inductive effect of carbonyl group. क्योंकि अगर आप देखते हैं कार्बोक्सिलिक कैसा होता है, R C double bond O और ओ एच होता है ना, तो ये जो होता है ये पोलर होता है, ये बॉन्ड ज़्यादा ज़्यादा पोलर क्यों होता है, क्योंकि due to negative inductive effect of C O group, इसके कारण होता है। अगर हम अल्कोहल के बारे में बात करते हैं तो इसमें अल्काइल ग्रुप होता है, तो अल्कोहल में अगर देखेंगे तो ये ओ एच ग्रुप ये भी पोलर होता है, इसके बाद नेक्स्ट जो पोलरिटी आती है वो अल्कोहल में आती है। उसलिए देखो कार्बोक्सिलिक एसिड का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा, उसके बाद फिर अल्कोहल, फिर अमाइंस में प्राइमरी अमाइंस, फिर सेकेंडरी अमाइंस, फिर टर्शियरी अमाइंस, और अल्केन्स में होता है वेंडर वॉल फोर्स होता है। उसलिए ये ऑर्डर हो गया overall. The order of boiling points, ये आपको ध्यान रखना है जरा, the order of boiling points of alkanes, amines, alcohols and carboxylic acid ये होगा। तो ये पोलैरिटी के बेसिस सबसे ज़्यादा पोलर OH ग्रुप इसमें होता है कार्बो, इसलिए सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट कार्बोक्सिलिक एसिड, उसके बाद फिर अल्कोहल में होगा, फिर अमाइंस में होगा, फिर अल्केन्स में होगा। तो ये हो गया आपका पूरा Physical Property फिनिश्ड। और पूरे भी जितने चैप्टर अभी तक हो चुके हैं उन सबका एक साथ बॉइलिंग पॉइंट भी यहाँ पर आ चुका है।
अब देखते हैं यहाँ पर बेसिसिटी ऑफ amines, ठीक है ना, बेसिक नेचर देखते हैं amines का। देखो the basic nature of amines is due to presence of lone pair of electrons on nitrogen atom. देखो नाइट्रोजन एटम क्या होता है, लोन पेयर होता है। यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो हमने लिखा आर एन एच टू, तो यहाँ पे क्या होता है, लोन पेयर होता है, due to presence of lone pair on nitrogen atom. तो ये हो जाएगा आपका क्या, बेसिक नेचर। तो ये, ये किसके हिसाब से हो जाएगा आपका, ये आपका जो होगा ये कैसे आ जाएगा आपका, लोन पेयर है ना, तो उसको हम लेविस एसिड बोल सकते हैं, है ना, सॉरी लेविस बेसिस बोल सकते हैं, सॉरी लेविस बेसिस, क्योंकि लेविस थ्योरी के हिसाब से है ये। तो फिर देखो in terms of Lewis theory amines are bases because they can share a lone pair of electron on nitrogen atom. तो ये आपका अकॉर्डिंग टू लेविस थ्योरी हो जाएगी आपका कि लेविस बेसिस क्यों है, क्योंकि due to presence of lone pair on nitrogen atom उसके कारण होगा। और ये लोन पेयर क्या होता है, शेयर करता है, डोनेट करता है प्रोटॉन को, जनरली किसको डोनेट करता है, जनरली प्रोटॉन को, इसलिए ये हो जाएगा आपका, मतलब वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज हो जाती है, वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज, ठीक है ना। तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। तो देखो the basic nature of amines is due to the presence of lone pair of electrons on nitrogen atom, and in terms of Lewis theory amines are bases because they can share a lone pair of electron on nitrogen atom with an electron deficient species करेगा। जैसे एग्जांपल ये देखो यहाँ पर ट्राईमिथाइल अमाइन, तो देखो अब इसके ऐसे लोन पेयर है, यहाँ पर ये बी एफ थ्री, ये बोरॉन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है क्योंकि इसमें ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, तो ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, ये एक्सेप्ट करेगा, तो यहाँ बन गया देखो बॉन्ड, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन गया। ट्राई मिथाइल अमाइन बोरॉन, मतलब बोरॉन ट्राइफ्लोराइड बोलते हैं इसको, यहाँ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन गया और इस पर प्लस चार्ज आ गया, इस पर माइनस चार्ज आ गया, ऐसा होता है। तो ये लेविस बेसिस हो गया पूरा। तो amines are Lewis bases due to presence of lone pair on nitrogen atom, ये याद रखना है। फिर अभी in terms of Lowry and Bronsted basis की बात कर रहे हैं, अगर लॉरी एंड ब्रॉन्स्टेड के हिसाब से, तो ये क्या करता है, amines प्रोटॉन एक्सेप्ट करता है। देखो यहाँ पे ये क्या कर रहा है, प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा फ्रॉम एसिड, इसलिए प्रोटॉन एक्सेप्टर है ये, इसलिए इसको बोलते हैं लॉरी एंड ब्रॉन्स्टेड बेसिस बोलेंगे इसको। तो amines behave as Lowry and Bronsted bases as they can accept a proton from acid, उसके लिए इसको हम बोलेंगे लॉरी एंड ब्रॉन्स्टेड बेसिस। चलिए कर लीजिए इसको नोट। ओके, अब देखते हैं basic strength of aliphatic amines की बात कर रहे हैं। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, पी के बी के टर्म में ले रहे हैं, मतलब smaller the value of P K B stronger is the base and vice versa हो जाएगा। जैसे अब देखो ऑर्डर ऑफ पी के वैल्यू कितना है, ammonia greater than primary amine greater than secondary amine और टर्शियरी अमाइन लेस रहेगा उससे। उसके फिर देखो अगर हम बेसिक स्ट्रेंथ उल्टा हो जाएगा कि अमोनिया की वैल्यू कम है, अगर हम टेबल में देखेंगे तो मालूम चलता है हमको। तो यहाँ पर जो होगा secondary amine more basic than primary amine, primary more basic than ammonia, और टर्शियरी सबसे कम रहेगा, ऐसा हो जाएगा ऑर्डर।
ठीक है ना, इस टाइप से आएगा आपका। कोई प्रॉब्लम इसके अंदर अभी ऐसा ये ऑर्डर दिया है उनका, ये वैल्यू पे डिपेंड करता है। अब देखो basic strength and the corresponding P K value depends upon the position of equilibrium depend करता है। जैसे अब जैसे मैंने यहाँ पे लिया अमाइन है, ये वाटर में डिजोल्व किया तो यहाँ से प्रोटॉन एक्सेप्ट करेगा और बनाएगा कॉन्जुगेट एसिड। तो ये एसिड है ना जो रहेगा, इसको कॉन्जुगेट एसिड बोल रहे हैं हम लोग। तो कॉन्जुगेट एसिड जो रहेगा वो, वो ज़्यादा स्टेबलाइज होना चाहिए, जितना ज़्यादा स्टेबलाइज होगा, ठीक है, तो आपकी रिएक्शन उतनी राइट साइड क्या होगी आपकी शिफ्ट हो जाएगी, तो आपकी ये राइट साइड है ना अपना ये, ठीक है ना, greater the stabilization of conjugate acid, इसका ये ग्रेटर हो जाएगा, तो more on right hand side, वो उधर राइट साइड से ज़्यादा जाएगा वो, ठीक है। और पी के की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पी के बी की वैल्यू कम हो जाएगी और उतना स्ट्रॉन्ग बेस हो जाएगा। देखिए the basic strength and the corresponding P K value depends upon the position of the equilibrium, greater the stabilization of the conjugate acid, देखो जितना ज़्यादा होगा more on right side the equilibrium will be lie, उस राइट साइड ज़्यादा रहेगा ये इक्विलिब्रियम का, and stronger will be the base and smaller will be its P K B value. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, परफेक्ट चाहिए आपका, ठीक है ना। चलिए इसको आप कर लीजिए नोट। ओके, अब देखते हैं यहाँ पर influence of positive inductive effect on stabilization of conjugate acid. अभी हमने देखा था कि लॉरी एंड ब्रॉन्स्टेड कंसेप्ट लगा के क्या बोल रहा था आपका बेस, और यहाँ पे जो पॉजिटिव चार्ज रहेगा उस स्पीसीज पे क्या आएगा आपका पॉजिटिव चार्ज, मतलब वो हो जाएगा आपका क्या, एसिड हो जाएगा, कॉन्जुगेट एसिड, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए जरा, तो एलिफेटिक amines देखो यहाँ पे बोला है कि influence of positive inductive effect on stabilization of conjugate acids of aliphatic amines and ammonia can be represent. जरा देखिए जरा यहाँ पर, यहाँ पर इसने एक प्रोटॉन एक्सेप्ट कर दिया, इससे पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो ये कॉन्जुगेट एसिड है, अमोनिया बेस ये एसिड। यहाँ पर प्राइमरी अमाइन, तो उसने एक प्रोटॉन एक्सेप्ट कर लिया, बन गया पॉजिटिव, तो ये हो गया आपका कॉन्जुगेट एसिड। ये देखो secondary amine conjugate acid, tertiary conjugate acid. तो यहाँ पे ये जितना ज़्यादा चार्ज स्टेबलाइज्ड होगा उतना ज़्यादा आपका क्या होगा, बेसिक कैरेक्टर शो करेगा, ऐसा बोल सकते हैं हम लोग। तो यहाँ पे देखो तीन अल्काइल ग्रुप है, तो ये पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, तो ये पॉजिटिव चार्ज क्या होगा, मतलब कॉन्जुगेट एसिड क्या हो गया आपका, मोर स्टेबलाइज्ड हो गया। उसके बाद फिर सेकेंडरी, फिर प्राइमरी, फिर अमोनिया। तो अभी यहाँ पर ऑर्डर ऑफ स्टेबलाइजेशन क्या होगा आपका कि टर्शियरी अमाइन मोर, मतलब यहाँ प्लस चार्ज है, यहाँ पर टर्शियरी अमाइन जो है, यह मतलब ट्राई अल्काइल अमोनियम आयन बोलेंगे इसको, tri alkyl ammonium ion more stabilize than di alkyl ammonium ion, okay, and more stabilize than alkyl ammonium ion, okay, और ये हो जाएगा more stabilize than ammonium ion. तो मतलब यहाँ पर tri alkyl ammonium ion more stabilize than di alkyl ammonium ion, ठीक है ना, di alkyl ammonium ion more stabilize than alkyl ammonium ion, alkyl ammonium ion more stabilize than ammonium ion, ऐसा आपका यहाँ पर है, ठीक है ना। तो अभी यहाँ पर ये हो गया आपका क्लियर। फिर देखिए अभी, अभी इसका जो expected order of basic strength क्या हो जाएगा आपका, tertiary amine more acidic than secondary amine, secondary amine more acidic than primary amine, primary amine more acidic than ammonia, ये हो जाएगा ऐसा।
तो ये याद रखना है, आपके टेक्स्ट में बहुत लंबी थ्योरी दी हुई है तो मैंने इसको शॉर्ट में करके आपको सामने दे दिया है। बस ये देखना है कि आपको जो कॉन्जुगेट एसिड है वो ज़्यादा स्टेबलाइज होना चाहिए, कॉन्जुगेट एसिड से सारे, तो उसी उसके तो ये ऑर्डर ऑफ स्टेबलाइजेशन जितना ज़्यादा चार्ज स्टेबलाइज होगा, ठीक है ना, उतना ज़्यादा क्या होगा, मतलब कॉन्जुगेट एसिड जितना स्टेबलाइज होगा ऐसा बोल सकते हैं। तो ऑर्डर ऑफ स्टेबलाइजेशन ये रहेगा, तो ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी है। आप मतलब ये समझने के लिए आपको ये ऑर्डर ही फॉलो करना है इसका। तो ये आपका किससे ऑर्डर आ रहा है आपका, ये ऑर्डर आ रहा है आपका किससे, आपका आ रहा है किससे, ये कॉन्जुगेट एसिड बेस थ्योरी से आ रहा है आपका, ठीक है ना, लॉरी एंड ब्रॉन्स्टेड इसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है, कर लीजिए नोट। ओके, अब देखते हैं influence of solvation of water on stabilization of conjugate acid of aliphatic amines and ammonia can be represented as. देखो भाई ये अमोनिया, अमो, अमोनिया से बना अमोनियम आयन, ये कॉन्जुगेट एसिड है। ये देखो वाटर एक दो तीन चार, हाइड्रोजन बॉन्ड चार बना रहा है। यहाँ पे देखेंगे तो एक दो तीन, प्राइमरी अमाइन में तीन, सेकेंडरी अमाइन में दो और टर्शरी में एक, मतलब सबसे ज़्यादा स्टेबलाइज ये होगा। जितने ज़्यादा आपके हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी उतने ज़्यादा स्टेबलाइज, ये ज़्यादा स्टेबलाइज है। तो इसका ऑर्डर आप चाहो तो ऐसा बना सकते हैं, ये ऐसा रहेगा ऑर्डर, ठीक है ना, ये ऐसा रहेगा वाला है, ठीक है। अरे आपको समझ आपको ये देख लीजिए। तो ये सॉल्वेशन, ये सॉल्वेशन का इफेक्ट हो गया। अभी हमने इसके पहले किसका था, पोस्ट इंडक्टिव, अब सॉल्वेशन, ओके, दोनों का इफेक्ट समझ आ गया अभी आपको। चलिए कर लीजिए नोट डाउन। जितना ज़्यादा मतलब यहाँ पे याद रखना, जितना ज़्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग उतना ज़्यादा स्टेबिलिटी होगा, ठीक है ना। तो ऑर्डर ही हो जाएगा अमोनियम आयन, फिर प्राइमरी अमाइन मतलब अल्काइल अमोनियम आयन, फिर डायल्काइल अमोनियम आयन, फिर ट्राइअल्काइल अमोनियम आयन, ठीक है ना। यहाँ पे प्लस चार्जेस इधर, सॉरी, तो प्लस चार्जेस आएंगे, ओके, ऐसा रहेगा, देख लीजिए। क्लियर है, कोई कंफ्यूजन अब यहाँ पर देख लीजिए, अब इसको कर लीजिए नोट। ओके, अब देखते हैं कंबाइंड इफेक्ट, मीन्स सॉल्वेशन और positive inductive effect, combined effect. The combined influence of positive inductive effect and solvation on stabilization of conjugate acid of aliphatic amine decides the observed basic strength and pKb value, and these two influencing factors operate in opposite direction. Solvation का देखो इंक्रीजिंग ऑर्डर ऐसा है और पॉजिटिव का पॉजिटिव इंडक्टिव इंक्रीजिंग ऑर्डर ऐसा है। देखो इसका मतलब ये हो गया कि अब यहाँ पर जो आएगा टर्शरी वीक माना जाएगा ऐसा, ऐसे तो ये ऑर्डर आ रहा है जरूर ऐसा दोनों को कंबाइंड इफेक्ट, लेकिन अगर हम यहाँ पे एक और लगाएंगे, अगर अल्काइल ग्रुप का बल्कीनेस लगाएंगे अगर हम लोग स्टेरिक इफेक्ट, तो ये वीक हो जाएगा। यहाँ पर सॉल्वेशन इसका वीक है क्योंकि इसके अंदर एक ही हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, सॉल्वेशन कारण बोल सकते हैं आप यहाँ पर, ठीक है। और एक हम एक और रीजन नया बताता हूँ, आपके टेक्स्ट बुक ने लिखा है, अल्काइल ग्रुप का लिख सकते हैं। मतलब ओवरऑल ऑर्डर क्या हो जाएगा मालूम है क्या, secondary amine more basic than primary amine, primary amine more basic than tertiary amine, tertiary amine more basic than ammonia. Actually ये ऑर्डर होगा आपका किसमें, अगर आपको करना है तो पूरा एग्जाम के हिसाब से ये पॉइंट ऑफ ये तीनों का कंबाइंड, मतलब दो जो हमने दोनों पढ़े ना, एक तो सॉल्वेशन, दूसरा पॉजिटिव, और एक तीसरा आप हम ले सकते हैं यहाँ पर स्टेरिक इफेक्ट ले सकते हैं, कंबाइन करके ओवरऑल ऑर्डर ये आता है। एक्वियस सॉल्यूशन की बात करें, अगर आप गैस मीडियम की बात करें, गैसेस में उल्टा हो जाएगा। गैस में कैसा हो जाएगा, tertiary, secondary, primary and ammonia, ये हो जाएगा आपका किस मालूम है क्या, ये गैस मीडियम हो जाएगा। ये जो ऑर्डर बना है ये गैसियस मीडियम है, ये आपका इन गैस, इन गैसियस मीडियम में हो जाएगा ये, गैसियस मीडियम। और ये जो ऑर्डर बनाया मैंने ये वाला, ये किसमें आपका है? ये आपका एक्वियस मीडियम में है, एक्वियस मीडियम में। ये ओवरऑल ऑर्डर ऐसे आपके, ये एमसीक्यू में फिर काम करेंगे आपको, वो बहुत बड़ा लिखा है आपके इसमें, तो वो सबका अगर देखा जाए तो अगर हम कंक्लूजन निकालते तो ये निकलता है। और हम एक्वियस सॉल्यूशन की बात करते हैं तो secondary amine more basic than primary amine, primary amine more basic than tertiary amine, tertiary amine more base, more basic than ammonia. और अगर इन गैस मीडियम की बात करते हो तो tertiary amine more basic than secondary amine, secondary amine more basic than primary amine, primary more basic than ammonia. ऐसा ये ओवरऑल है, मतलब सबका ही है, यही क्वेश्चन में काम आते हैं एमसीक्यू में। अब एमसीक्यूज में आएंगे या फिर आपके छोटे छोटे क्वेश्चन में आपको रीजन पूछेंगे, ज़्यादा ज़्यादा बोर्ड की बात करेंगे तो हम लोग, ठीक है ना। ये ऐसा ओवरऑल आप याद रख लीजिए, कर लीजिए इसको नोट। ओके, अब देखते हैं बेसिसिटी ऑफ अराइल amines. अब अराइल amines की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो देखो ये एनिलीन बनाया मैंने, एनिलीन गैस देखो इसका रेजोनेंस करके देखते हैं तो ये इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएगा, यहाँ का इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएगा। देख लीजिए, पहले रेजोनेंस ड्रॉ करके देख लेते हैं, तो यहाँ पे प्लस चार्ज आ गया, इधर आपका आ गया नेगेटिव चार्ज। ओके, बाकी जो इलेक्ट्रॉन है लिख दिए मैंने ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया आपका डबल बॉन्ड। ओके, अब यहाँ का इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएगा और ये इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएगा, मतलब अभी क्या हो जाएगा देखिए, यहाँ पे डबल बॉन्ड हो गया, मतलब यहाँ पे आपका ये इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो गया, यहाँ पे ये माइनस चार्ज, बाकी जो बॉन्ड है वैसे रख दिया मैंने, ठीक है। अब देखिए ये इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएगा, देखो मूव करते आपको आना चाहिए। तो यहाँ पर आपका डबल हो गया, यहाँ पे माइनस चार्ज हो गया, ओके, ये ऐसा हो गया, इधर प्लस इधर प्लस, ओके। चलिए अब देखिए अब क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएगा और ये रिटर्न हो जाएगा अपने ओरिजिनल पोजीशन पे, तो मतलब यहाँ पे लोन पेयर आ गया, ये देखिए ऐसा हो गया आपका ये पांच स्ट्रक्चर्स कितने बन रहे हैं, फाइव रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन रहे हैं। ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया। अब रेजोनेंस हमको आता है ना, अभी तो, अभी तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, है ना। ये देखो फाइव स्ट्रक्चर बन गया। लेकिन हम एनिलिनियम आयन की बात करते हैं, इसके दो ही बनेंगे, ये इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो जाएगा, मतलब आपका ये ऐसा हो जाएगा बस। फर्स्ट एंड सेकंड दो ही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनने वाले हैं इसके बस। तो इसके पांच, तो मतलब एनिलीन मोर स्टेबलाइज देन किससे रहेगा, एनिलिनियम आयन। मतलब इसका मतलब ये हो गया कि अभी यहाँ पर देखो, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, तो यहाँ पे रेजोनेंस के कारण क्या हो रहा है आपका पांच स्ट्रक्चर, मतलब ये ज़्यादा स्टेबलाइज हो गया। इसका मतलब ये हो गया कि एनिलीन जो होगा वो अमोनिया से कम बेसिक होगा, और अमोनिया किससे कम बेसिक है आपको याद होगा, एलिफेटिक अमाइन से, और एनिलिनियम एनिलीन से रहेगा। मतलब ओवरऑल अगर ऑर्डर में बनाऊं, ओवरऑल ऑर्डर देख लीजिए अभी, secondary amine more basic than primary amine, primary amine more basic than tertiary amine, tertiary amine more basic than ammonia, ammonia more basic than aniline, ठीक है ना, और aniline more basic than anilinium ion. ये ओवरऑल ऑर्डर हो गया आपका, एलिफेटिक और एरोमेटिक और अमोनिया तीनों का मिलाकर ये ऑर्डर मैंने बना दिया, हो गया खत्म। ज़्यादा इसमें नहीं पढ़ना, फटाफट फटाफट देख लीजिए क्या है रीज़न, खत्म, क्योंकि हमको एमसीक्यू सॉल्व करते आना चाहिए, हमको रीजन बेस्ड पूरे रहते हैं पूरे, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका कंप्लीट हो गया ये basic nature of amines, बहुत बड़ा था ये, ठीक है। चलिए इतना आप कवर कर लीजिए। ओके, अब देखते हैं Chemical Properties of Amines। तो पहले देखते हैं इसके अंदर laboratory test for amines देखते हैं। उसमें लिया test for amines as the base ले रहे हैं हम लोग, ठीक है, एज द बेस। तो इसमें देखो primary secondary tertiary amines are basic compound, सभी हम जानते हैं अभी। तो aqueous solution of amines turn red litmus blue, ये सबसे बेस्ट है। उसके बाद फिर अब देखिए, अब दूसरा आप ऐसा कर सकते हैं यहाँ पर कि the basic nature of amine is detected in laboratory by reacting with aqueous solution of strong mineral acid साथ कर सकते हैं। देखो यहाँ पे अमाइन लिया है, अमाइन को मैंने एक्वियस एचसीएल से ट्रीट किया तो बनेगा यहाँ पे सब्सटीट्यूट। अमाइन कैसा होता है, इनसॉल्युबल होता है, याद रखना, इनसॉल्युबल अमाइन वाटर में इनसॉल्युबल होता है। लेकिन जैसे उसको एसिड से रिएक्ट किया तो बनेगा सब्सटीट्यूटेड अमोनियम क्लोराइड, बराबर है कि नहीं। यहाँ से ये प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर लेगा तो बनेगा आपका सब्सटीट्यूटेड अमोनियम क्लोराइड और क्लोराइड आपका बाहर आ जाएगा, ऐसा बनेगा, ऐसे बोलेंगे इसको अमोनियम क्लोराइड, ठीक है, ऐसा बन गया। अब उसको उसमें हम और थोड़ा अमोनिया डाल दिया, मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड डाल दिया इसके अंदर, उसके अंदर जो अमोनियम सब्सटीट्यूट क्लोराइड बना उसके अंदर एक्सेस ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड डाला कि आपका अमाइंस रीजनरेट हो जाएगा। ये जो है अमाइंस है ना आपका, ये फिर से रीजनरेट हो गया आपका अमाइन, यहाँ पर NaCl और आपका वाटर बाहर निकल जाएगा। देख लीजिए, समझ आया। तो पहला टेस्ट बहुत आसान है, प्राइमरी सेकंड टर्शियरी अमाइंस हमको मालूम है बेसिक नेचर है। जैसे उसको एक्वियस सोल्यूशन अमाइंस के साथ आ, किसका रिएक्शन करते हैं उसको रेड लिटमस है तो ब्लू में टर्न हो जाएगा, रेड लिटमस ब्लू में टर्न, ये हम जानते हैं आराम से, टेंथ में पढ़ा हुआ है। फिर दूसरा देखो, basic nature of amines is detected in laboratory में भी कर सकते हैं by reacting, reaction with aqueous solution of strong mineral HCl साथ करना है। तो पहले क्या करना, अमाइन लेना, वाटर इनसॉल्युबल है, इसको जैसे ही HCl के साथ रिएक्शन किया तो बनेगा सब्सटीट्यूटेड अमोनियम क्लोराइड। एक कंबाइन कर दो, क्लोराइड आ जाएगा, सॉल्ट बन जाएगा, उसको अलग अलग करके लिखा हुआ है, ठीक है। आप चाहो तो इसको यहाँ क्लोराइड लिख सकते हैं ऐसा करके, ठीक है ना। तो एक साथ ऐसा ले लिया सेपरेट करके चार्जेस को। फिर हमने इसको किससे रिएक्शन किया, excess of ammonium sodium hydroxide, तो बनेगा आपका अमाइन रीजनरेट हो जाएगा इसका। तो ये आपका laboratory test हो जाता है ऐसा, आसान है कि नहीं। इसको वर्ड्स, इसके आगे के वर्ड्स में नहीं लिखता, वर्ड्स में बोल दिया मैंने आपको, ठीक है, कर लीजिए इसको इतना। ओके, अब देखते हैं सेकेंड डाइजोटाइजेशन रिएक्शन, इसको बोलते हैं ऑरेंज डाई टेस्ट बोलते हैं, क्योंकि ऑरेंज कलर का डाई बनता है इसके अंदर। तो अभी हमको क्या करना है, एक सैंपल, एक टेस्ट ट्यूब लिया, उसमें हमने एरोमेटिक प्राइमरी अमाइन लिया, उसके अंदर मैंने ऐड कर दिया वन से लेके two M L of H C L, one या two M L H C L add कर दिया, और उसके अंदर ऐड कर दिया फिर हमने aqueous N A N A two sodium nitrite, और उसको कूल करना शुरू कर दिया, ठीक है ना। बाद में फिर क्या होगा आपका, मतलब ये सब कोल्ड कंडीशन में हो रहा है, कूलिंग करना पड़ेगा और उसको टेम्परेचर लो करना पड़ेगा, जीरो टू फाइव डिग्री सेल्सियस लेते हैं टेम्परेचर। फिर इस सोल्यूशन को हम क्या करेंगे, ट्रांसफर करेंगे टेस्ट ट्यूब कंटेनिंग, दूसरे टेस्ट ट्यूब में क्या लिया, beta naphthol in sodium hydroxide है। तो जैसे ही इसको मैंने इसके अंदर ट्रांसफर किया कि आपको ऑरेंज कलर का डाई बन जाएगा, तो जो क्या कर, क्या करेगा, confirms the presence of aromatic primary amino group. छोटा सा टेस्ट है, आसान है, वही लिखा है देखो वर्ड्स में।
In a sample of aromatic primary amine one one to two M L of concentrated H C L is added, ठीक है ना, ये कॉन्सेंट्रेटेड एच सी एल है, ठीक है, is added. The aqueous solution of sodium nitrite is added with cooling, add करना विद कूलिंग, ठीक है ना। And this solution is then transfer to test tube containing solution of beta naphthol in sodium hydroxide. The formation of orange dye indicates the presence of aromatic primary amino group. वो वर्ड्स में लिख दिया और उसको अब थोड़ा सा आपको एक्सपेरिमेंटल फॉर्म में थोड़ा मैंने समझा दिया, ठीक है ना। तो यहाँ पर अब ये आज का वीडियो यहाँ स्टॉप करता हूँ। तो थोड़ा सा बनाने में टाइम लग रहा है क्योंकि हमारे घर में सभी लोगों की तबीयत ख़राब है, मेरे को छोड़कर, तो मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम्स का फेस करना पड़ रहा है, उसके लिए थोड़ा सा वीडियो आने में लेट हो रहा है। इसके लिए मैं बहुत बड़ा मतलब कि आ, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है बोलने के लिए, लेकिन क्या करूँ, तो बहुत मतलब अच्छा नहीं लग रहा है कि ये सबकी तबीयत ख़राब है और ये सब मैं वीडियो बहुत लेट आपको ये कर रहा हूँ, मैं रिकॉर्डेड करके लेट आपको सामने दे रहा हूँ मैं, अच्छा नहीं लग रहा है, क्या करेंगे अभी, चलता है अभी, क्या करेंगे अभी, तब उसको मैं एडजस्टमेंट कर रहा हूँ क्योंकि मेरे बहुत सारे ऑनलाइन लेक्चर्स भी है, वो सब एडजस्ट करते हुए फिर इसको भी रिकॉर्ड करके आपको देना है, ठीक है ना। घबराइए मत। और ऐसे भी अभी अभी एक दो दिन बाद फेस्टिवल शुरू हो रहे हैं, थोड़ा फेस्टिवल थोड़ा आगे पीछे होगा तो आप थोड़ा सा माइंड मत कीजिए, क्योंकि थोड़े से प्रॉब्लम को हमको थोड़ा सा उसको एडजस्ट करते हुए चलना पड़ता है। एडजस्टमेंट है, लाइफ का दूसरा नाम एडजस्टमेंट है, ओके। तो बिल्कुल नाराज़ मत होइए, बहुत से बच्चे क्या नाराज़ हो जाते हैं, सर लेट कर रहे कर रहे, अब क्या करेंगे, कुछ प्रॉब्लम्स ही ऐसे आ जाते हैं तो लेट हो ही जाता है। ये बोलते मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन आपको बता रहा हूँ, आप सोच रहे हैं कि लेट क्यों हो रहा है वीडियो से। लेट होने की रीज़न ये है कि हमारे घर में सभी की तबीयत अच्छी नहीं है, उसके लिए ऐसा प्रॉब्लम है, और मुझे वो सब मैनेज करते हुए ऑनलाइन लेक्चर लेना है और आपके भी लेक्चर लेना है, तो थोड़ा सा टाइम लग रहा है उसके लिए, ठीक है ना। हो जाएगा अभी, अभी तक ये चैप्टर खत्म हो जाना था, अगर मैं दो तीन दिन ले लेता ना करनी चैप्टर हो जाएगा, अभी और दो एक दिन लगेंगे और दो तीन लेक्चर और लगेंगे, चैप्टर फिनिश हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए कोई बात नहीं, एंजॉय कीजिए, नाराज मत होइए, पढ़ते रहिए, ओके बाय। और पूरा वीडियो देखिए और।